बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ mouth of melting and very scrumptious Bounty Delight cake. तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर केक की प्रिपरेशन करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है एक अंडा और इसको मैं बीट कर रही हूँ और उसके बाद मैं ऐड करूँगी इसके अंदर वन टीस्पून के करीब वनीला एसेंस। आप चाहें तो चॉकलेट एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हम चॉकलेट केक बनाएंगे। इसको अच्छी तरीके से मैंने बीट कर लिया है। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी कैस्टर शुगर यानी पिसी हुई चीनी थ्री फोर्थ कप। ये मैंने घर में ही पीसी थी और इसको मैंने सारा डाल दिया है अंडे के अंदर और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे यहाँ तक कि पूरी जो चीनी है अंडे के साथ डिज़ोल्व हो जाए। और अब मैंने यहाँ पर लिया है cocoa powder two tablespoons, one fourth teaspoon baking powder and one fourth teaspoon of baking soda. हम इन तीनों चीज़ों को हम इसी एग एंड शुगर के मिक्सचर के अंदर ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मैंने मिक्स किया है, ज़्यादा नहीं किया। उसके बाद मैंने लिया है वन कप मैदा, जिसके अंदर से दो टेबल स्पून मैंने निकाल दिया था क्योंकि दो टेबल स्पून मैंने दो से ढाई टेबल स्पून मैंने कोका पाउडर ऐड किया था, तो दो से ढाई टेबल स्पून हम मैदा निकाल देंगे। तो इससे परफेक्ट रेशियो रहता है कि हमने वन कप पूरा बनाना होता है। उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर फोर टेबल स्पून ऑफ घी, बनास्पति घी मैंने यूज़ किया है। आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं और ऑयल ऑयल यूज़ करें तो फाइव टेबल स्पून्स कीजिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पर ऐड कर रही हूँ one fourth cup of milk. Milk हमारा हाफ़ कप जाएगा, दो स्टेजेस के अंदर डालना है। अभी मैं वन फोर्थ कप डाल रही हूँ और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। और जब मैं देखूँगी मिक्सचर अगर मेरा पतला है तो ठीक है, अगर गाढ़ा होगा तो फिर मैं वन फोर्थ कप और ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं मिक्स कर रही हूँ अच्छी तरीके से, जितने भी लम्स हैं वो सारे हमने ख़त्म करने हैं और अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है। अब यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया और देखिए मेरा मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा है। अब इसके अंदर मैं वन फोर्थ कप मिल्क और ऐड करूँगी और इसको मिक्स करूँगी। और इसको थोड़ा सा हमने स्लाइटली थिन सा बैटर बनाना है, बहुत ज़्यादा थिन नहीं मगर थोड़ा सा थिन, क्योंकि थोड़ा सा रनी बैटर होगा तो ज़्यादा हमारा केक अच्छा बनेगा, सॉफ्ट भी बनेगा। तो इसलिए हमने थोड़ा सा मिल्क इसमें ऐड और करना है और इसको मिक्स करते जाना है। अब जो सारा मिल्क जो है इसके अंदर पूरे मिक्सचर में इनकॉर्पोरेट हो गया है। तो अब देखिए काफ़ी अच्छा सा रनी सा बैटर हो गया है, जैसे हमारा एक अच्छा सा बैटर होता है, कंसिस्टेंसी इसकी इस तरह की सी होगी।
अब यहाँ पर मैंने टिन लिया है जिसके अंदर मैं बेकिंग डिश जो होगी वो आ, मैं यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो पायरेक्स की भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर ऑयल से ग्रीस कर लिया था, उसके बाद डस्ट कर लिया था मैदा, और उसके बाद ये सारा मिक्सचर जो है मैं पोर कर रही हूँ। एक तरीका तो ये है कि आप इस तरह से बेक करके केक को अलग आप यूज़ कर सकते हैं, वरना मैंने ये भी तरीका है कि पायरेक्स की डिश जिसमें जो भी सर्विंग डिश होगी, अगर वो माइक्रोवेव या ओवन प्रूफ है, माइक्रोवेव प्रूफ है, तो आप उसके अंदर ये मिक्सचर डालिए ग्रीस करके, थोड़ा सा उसके बाद मैदा छिड़क के, तो आप उसमें भी बेक कर सकते हैं। मेरे पास मैंने यहाँ पर पहले बेक करा है केक और अब मैं टैप कर रही हूँ ताकि जितने भी एयर बबल्स हैं आउट हो जाएँ। उसके बाद मैं 180 डिग्री सेंटीग्रेड्स के ऊपर 20 से 25 मिनट इसको बेक करूँगी। बहुत ज़्यादा बेक नहीं करना वरना ये ड्राई आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरा केक बेक हो गया था। अब हम बनाएंगे चॉकलेट गनाश, या जो गनाश इसके ऊपर जाएगा। चॉकलेट वन कप ली है, मैंने ग्रेट कर ली थी इसको अच्छी तरीके से। इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर बटर जो लिया है मैंने वन टीस्पून के करीब। और इस बाद मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर क्रीम जो कि हाफ़ कप ली है मैंने। तो हाफ़ कप से थोड़ी ज़्यादा ली थी मगर हाफ़ कप ज़्यादा सही रहेगी, तो आप वो हाफ़ कप ऐड कीजिएगा। और उसके बाद मैंने माइक्रोवेव किया इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए, एक दफ़ा किया, मिक्स किया, फिर दोबारा थर्टी सेकेंड्स के लिए जो है माइक्रोवेव किया और अच्छे तरीके से मिक्स करके रख लिया। अब मैंने एक पैन लिया है, यहाँ पर फोर टेबल स्पून ऑफ शुगर उसमें ऐड किया है, सूजी ढाई टेबल स्पून के करीब ऐड करी है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर बटर लिया है जो कि है टू टेबल स्पून्स। उसके बाद मैं ऐड करूँगी वन कप मिल्क और वन कप डेसिकेटेड कोकोनट जो पिसा हुआ खोपरा मिलता है वो। और इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम चूल्हे पे रख देंगे और तकरीबन तकरीबन इसके अंदर हम आधा कप पानी और डालेंगे ताकि जो सूजी है और खोपरा है जब ये पकेगा तो फूलेगा तो ये गाढ़ा हो जाएगा मिक्सचर। और इसको 10 से 15 मिनट ये पकेगा बहुत मीडियम फ्लेम पे। और 10 से 15 मिनट पकने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। और देखें थोड़ा सा हल्का सा रनी रखना है, हल्का सा बिल्कुल, हल्का सा बिल्कुल, इसलिए क्योंकि ठंडा होने के बाद भी ये थोड़ा सख्त हो जाता है। तो ये यहाँ पर तैयार है ये। उसके बाद चॉकलेट गनाश भी रेडी था। केक मैं यहाँ पर स्लाइसेस कर रही थी क्योंकि मैंने केक अलग बनाया है। आप चाहें तो पायरेक्स की डिश में बना सकते हैं, मैंने आपको बताया है। अब इस तरह से केक मैंने कट कर लिया था। अब मैंने एक पायरेक्स की डिश ली है या सर्विंग डिश जो भी आप लेना चाहें, और उसमें ये मैंने सारे केक प्लेस कर दिया है और इसको अच्छे से हाथ से प्रेस करने के बाद मिल्क ऐड किया है ताकि ये जो केक है थोड़ा सा सॉफ्टन हो जाए। और उसके बाद हम इसमें जो कोकोनट एंड सूजी का मिक्सचर था वो बनाया था, देखिए ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है जबकि मैंने उस वक्त उतार लिया था इसको। तो इसी तरह आपने भी करना है। और अब ये सारा मिक्सचर हम केक के ऊपर पोर करेंगे और अच्छे से तरीके से स्प्रेड कर देंगे।
सारी साइड्स को हमने कवर करना है। इसके बाद हमने जो चॉकलेट गनाश बनाया था वो हम पोर करेंगे इसके ऊपर और इसको भी अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने पूरा मिक्सचर पोर कर लिया, देख लिया अंदर लेयर्स कैसी आ रही हैं। उसके बाद अब मैंने इसको क्लिंग रैप करके फ्रिज में रखना है तीन से चार घंटे या ओवरनाइट भी रख सकते हैं, जितना ठंडा होगा उतना अच्छा लगेगा। जी लीजिए, यहाँ पर mouth melting dessert Bounty Delight बिल्कुल रेडी है और बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसका फ़ीडबैक मुझे दीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो और मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो do subscribe me and share and like my videos and इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपके साथ मिलूँगी नई रेसिपी लेकर। जब तक के लिए बहुत शुक्रिया एंड अल्लाह हाफिज़।